नमस्कार, ज्योतिष जिज्ञासा में आपका स्वागत है। मैं हूं Kavita और मेरे साथ हमेशा की तरह मौजूद हैं ज्योतिष आचार्य Mayank Sharma जी।
नमस्कार।
तो जैसे कि हम आपको कई बार बता चुके हैं कार्यक्रम के अंत में कि अगर आपके भी ज्योतिष से संबंधित कोई सवाल है, कोई विषय जिसके ऊपर आप जानना चाहते हैं, तो हमारे कमेंट बॉक्स में अपने सवाल, अपने विषयों को ज़रूर छोड़ दें ताकि हम उन चीज़ों को अपने आने वाले कार्यक्रमों में शामिल कर सकें, जिसके चलते हमें कई दर्शकों के सवाल मिले हैं और जिनके जवाब आज हम आपको देंगे। तो शुरुआत करते हैं हम अपने पहले दर्शक आशा हेगड़े जी से। आशा हेगड़े अपने आशा हेगड़े जो हैं उन्होंने अपने बेटे की कुंडली दी है।
जी।
उन्होंने अपना बताया कि उनके बेटे का जो डेट ऑफ बर्थ है वो six December six December nineteen eighty four है। उन्होंने बताया है कि इनकी मेष राशि बनती है और नक्षत्र भी बताया है और ये भी बताया कि दोपहर में हुए थे और सबसे ज़रूरी बात कि बर्थ प्लेस बताई उन्होंने कुमता कर्नाटका में।
जी,
और ऐसे में पूछना चाहती हैं आशा जी कि उनका उनके जो बेटे हैं, उनके बेटे की जो जॉब है वो स्थिर नहीं है।
यानी कि बार बार जॉब बदलती रहती होगी।
जी बिल्कुल।
जी जी जी। तो आशा जी आपको बता रहे हैं कि आपके बेटे की जो कुंडली है कुंभ लगन की है और मेष राशि उनकी बनती है। देखिए, जो आपका सवाल है वो चीज़ कुंडली में नजर आ रही है, क्योंकि इनके दशम भाव में सूर्य और केतु का ग्रहण योग बना हुआ है।
शायद यही वजह है कि नौकरी में स्थिरता नहीं दिख रही है।
बिल्कुल बिल्कुल। ऐसे में नौकरी आप बार बार बदलने का मन करेगा, या एक नौकरी छूटेगी दूसरी नौकरी आप लगेगी, फिर कुछ समय बाद फिर आपको वहां से बदलाव करना पड़ता है। तो कुछ ऐसे ग्रहण योग जब हमारे दशम भाव में बन जाता है तो दशम भाव हमारा व्यवसाय नौकरी का होता है, तो वहाँ पर अनस्टेबिलिटी रहती है, अस्थिरता रहती है, यानी कि बार बार जॉब बदलेगी।
जी।
तो देखिए, इस समय कुंडली के अनुसार इनको राहु की दशा चल रही है और राहु की भी दशम भाव पर दृष्टि है, जो कि कामों में रुकावटें डालती है। आपको राहु ग्रह की शांति करानी चाहिए। राहु के लिए एक उपाय है, एक पांच नारियल बहते जल में आप प्रवाहित कराइए बुधवार के दिन अपने बेटे से, तो जो राहु की समस्या आ रही है वर्क प्लेस पे वो नहीं आएंगी। और इन समय इनकी मेष राशि है, कुंडली के हिसाब से देखते हैं तो इस समय वैसे तो इनका अगस्त के बाद समय बहुत अच्छा आ रहा है, बहुत अच्छी नौकरी इनको मिलेगी, इनका प्रमोशन के भी योग बनते हैं।
जी।
लेकिन अगर अभी करंट में देखते हैं तो इस समय पंद्रह मई के बाद, यानी पंद्रह मई दो हज़ार अठारह के बाद आपके बेटे के जॉब लगने की बहुत अच्छी संभावनाएं बन रही है और बहुत अच्छी जॉब इनको मिलेगी इस समय, क्योंकि इनकी कुंडली में ग्रह तो बहुत अच्छे हैं, लेकिन इनका मन जो है स्थिर नहीं है और कुछ गलत संगत के कारण भी इनका मन बार बार भटकता रहता है। तो इनको सही दिशा दिखाने की ज़रूरत है। अगर आप इनको सही दिशा बताते हैं, इनको दिखाते हैं, तो ये बहुत ज़्यादा तरक्की लाइफ में कर सकते हैं। और बता रहे हैं कि नीलम नग इनको धारण करना चाहिए, तो उनके करियर में ज़बरदस्त उछाल आएगा, क्योंकि लग्नेश शनि उच्च के भाग्य स्थान में है, बहुत भाग्यशाली है और नीलम धारण करने से इनको स्टेबिलिटी आएगी इनके जॉब में।
तो Mayank जी, हमारे इसके अलावा एक और दर्शक हैं जो हमारे इस कार्यक्रम से जुड़े हैं, उनका नाम है अमानुष सुशील सिंह।
जी
लेकिन यहाँ जो बात है उन्होंने ये नहीं बताई कि उनकी जन्म तिथि क्या है और जन्म स्थल क्या है, तो ऐसा कुछ उन्होंने बताया नहीं, जो कि हम हमेशा अपने दर्शकों को कहते हैं कि आप हमें अगर ये चीज़ें बताएंगे तो हम आपकी एक सटीक कुंडली निकाल सकेंगे।
जी
तो ऐसे में क्या उनकी कोई कुंडली आप निकाल सकते हैं, हालांकि उनके नाम के अनुसार?
देखिए, अमन अमन सुशील इन्होंने जी इन्होंने नाम बताया, तो क्योंकि नाम का
अमन सुशील सिंह। और ये जानना चाहते हैं कि इनका आने वाला वक्त कैसा रहेगा, ग्रह नक्षत्र कैसे रहेंगे इनके आने वाले वक्त में कुंडली के हिसाब से।
जी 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 देखिए, इनका हम क्या करते हैं, प्रश्न कुंडली से इनका निकालने के प्रयास करते हैं और इनका नाम जो है, नाम से इनकी मेष राशि बनती है।
हम्म। जी।
तो मेष राशि वालों, आपका समय तो वैसे इस समय अच्छा चल रहा है और बृहस्पति भी वक्री चल रहे हैं, लेकिन ये आपको अगर आप कुछ भी इस समय नई शुरुआत करते हैं तो आपको सफलता मिल जाएगी।
हम्म।
अगर आप बिजनेस की शुरुआत करना चाहते हैं तो भी आपको सक्सेस मिलेगी। अगर आप नौकरी की शुरुआत करना चाहते हैं तो भी आपके लिए बहुत अच्छा समय चल रहा है। अगर आपके नाम राशि के हिसाब से देखें, प्रश्न कुंडली से देखते हैं तो इस समय थोड़ा सा आपके मन में टेंशन बनी हुई है किसी चीज़ को लेकर।
जी।
मुझे ऐसा भी लग रहा है कि कुछ जैसे पारिवारिक कोई मसला है इसकी वजह से आप परेशानी में हैं, कोई धन रुकावट या व्यय आपका ज़्यादा हो रहा है और कर्जे लेने तक के हालात भी बने हुए हैं इस समय।
जी।
लेकिन अच्छी बात है कि छठे भाव में आपके मंगल हैं, जो कि आपकी परेशानियों से आप निकल कर बाहर आएंगे। अब आपके अंदर साहस भी बढ़ जाएगा।
जी।
और मेष राशि वालों का तो इस समय लग्नेश जो मंगल है वो उच्च के हो चुके हैं, तो इस समय आप इस समय का फ़ायदा उठाइए। छः नवंबर तक आपका बहुत अच्छा समय रहेगा। अगर आप इस समय किसी भी काम की शुरुआत करते हैं तो सफलता आपको निश्चित मिलेगी और धन वृद्धि के भी योग इस समय बन रहे हैं। बस अपने अंदर कॉन्फिडेंस बनाए रखिए, हिम्मत रखिए और आगे प्रयास करते रहिए, सफलता आपको निश्चित मिलेगी।
जी बिल्कुल। अब हम अपने एक और दर्शक का सवाल लेते हैं। हमारे एक और दर्शक हैं जो अपना नाम बताते हैं चुन्नू सिंह।
जी,
इन्होंने अपनी डेट ऑफ बर्थ बताई है नाइनटीन नाइंटी फाइव, हालांकि दिनांक नहीं बताई है। और ये बताया कि ये बिहार के माधुरपुर के, इनमें मतलब बिहार के माधुरपुर में इनका जन्म हुआ है। लेकिन इसके अलावा जो बाकी चीज़ें हैं जैसे कि जन्म तिथि की जो दिनांक होती है ये इन्होंने नहीं बताई है।
केवल वर्ष उन्होंने बताया है।
जी, वर्ष बताया है बस, और इसके साथ टाइमिंग भी नहीं बताई है।
जी जी जी
तो ऐसे में अगर इनकी कुंडली निकाली जाए।
देखिए, इनकी कुंडली वैसे इनके नाम से ही हम बताते हैं प्रश्न कुंडली के हिसाब से, तो आपको इस समय थोड़ा सा शनि की आ, समस्या चल रही है आपकी राशि के ऊपर जो नज़र आ रहा है इस समय। और प्रश्न कुंडली भी ये कह रही है कि वैसे तो आपके दशम भाव में शुक्र इस समय नज़र आ रहे हैं, आपका काम कारोबार अभी आगे तेजी से बढ़ना चाहिए। और इन्होंने कुछ अपना पर्टिकुलर सवाल भी नहीं लिखा है कि किस बारे में जानना चाहते हैं, केवल इन्होंने अपना नाम लिखा है।
जी नहीं।
तो बता दें कि समय आपका काफ़ी अच्छा आ रहा है और जो प्रश्न कुंडली कह रही है आपको सिर्फ अभी दो महीने इंतजार करना है, यानी कि अगर आप कुछ भी काम इस समय कर रहे हैं तो उसको करते रहिए। बदलाव की स्थिति से आपको भी बचना चाहिए।
जी।
दो महीने के बाद अगर आप अपने काम की बदलाव लाते हैं, चाहे व्यवसाय है चाहे नौकरी है, नौकरी बदलना चाहते हैं तो दो महीने रुक जाइए। अगर व्यवसाय कर रहे हैं तो उसको ऐसे ही करते चलिए, तो दो महीने के बाद आपको बड़ी सफलता मिलेगी। सेहत का थोड़ा ध्यान रखें क्योंकि आपको सेहत संबंधी इस समय परेशानी कोई चल रही है ऐसा नज़र आ रहा है। थोड़ा सा घर परिवार में भी थोड़ा सा मानसिक तनाव की स्थिति से परिवार के सभी सदस्य इस समय गुजर रहे हैं, ऐसा मेरे को संकेत नजर आ रहा है। तो आप हनुमान चालीसा का निरंतर पाठ करिए, इससे आपको बहुत मानसिक शांति मिलेगी। घर में एक सुंदरकांड का पाठ कराइए और शंकर जी की आराधना कीजिए। सोमवार के दिन आप एक नियम बना लीजिए कि मुझे शंकर जी को बेलपत्र चढ़ा के आना है, तो आपको बड़ी सफलता मिलेगी और जितनी भी आपकी परेशानियां हैं ये धीरे धीरे समाप्त होने वाली हैं।
जी
आपको सिर्फ दो महीने अभी इंतजार करना है।
जी बिल्कुल, हम अपने आने मतलब आगे के दर्शकों का भी दर्शकों के सवालों का जवाब भी लेंगे, लेकिन यहाँ मैं एक बार दोबारा बता दूं कि अगर आप हमारे इस कार्यक्रम को देख रहे हैं और अगर आपके भी ज्योतिष से संबंधित कोई सवाल है, अपनी कुंडली से संबंधित कोई सवाल है, तो आप अपनी जन्म तारीख, जन्म स्थल और जन्म का वक्त ज़रूर दें ताकि हम उसके मुताबिक एक सटीक कुंडली निकाल सकें, उसका विश्लेषण कर सकें और आपकी परेशानियों का हम सटीक समाधान आपको बता सकें।
जी
चलिए अब हम अपना अगला सवाल लेते हैं। हमारे साथ हमारे एक दर्शक हैं जो जो अपना नाम बताते हैं प्रशांत, और उनकी उन्होंने अपनी डेट ऑफ बर्थ बताई है इलेवेंथ अगस्त नाइन्टी फोर। अपनी जन्म की जो टाइमिंग इन्होंने जो बताई है, यानी कि जन्म का वक्त सुबह इन्होंने बताया सुबह दस बजकर पचपन मिनट पर, और ये बुलंद शहर में हुए हैं। और इनका जो सवाल है, ये कहते हैं कि मेरा जो स्वास्थ्य है वो ठीक नहीं रहता है, यानी कि इन्हें स्वास्थ्य संबंधित परेशानियां हैं।
जी
इसके साथ वो ये भी जानना चाहते हैं कि इनकी कुंडली में शादी के योग कब हैं और इन्हें कैसी दुल्हन मिलेगी।
जी प्रशांत जी, आपकी कुंडली के हिसाब से अगर हम देखें इस समय आपको राहु की महादशा चल रही है।
जी, स्वास्थ्य संबंधित इन्हें परेशानियां ये झेल रहे हैं इन दिनों।
जी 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 देखिए, इस समय अभी इनको राहु में बुध चल रहा है जो पाँच अगस्त तक चलेगा, उसके बाद राहु में केतु आएगा।
जी।
तो परेशानी तो इस समय आपकी कुंडली में चल रही है और थोड़ा सा क्योंकि इनकी कुंडली में लगन में राहु और गुरु का चांडाल योग बना हुआ है जो कि शुभ नहीं माना जाता है, कार्यों में रुकावटें आती हैं, स्वास्थ्य भी खराब रहता है और सेवेंथ हाउस में केतु है, तो ये संकेत देता है कि आपको उनतीस वर्ष के बाद आपकी कुंडली में विवाह का योग बनेगा और उस समय आपको विवाह करना चाहिए।
हम्म। जी। हम्म। जी।
अगर अभी आप मैरिज का प्लान कर रहे हैं तो वो कोई ना कोई रुकावट आएगी या रिश्ता होकर भी आपका टूट सकता है, तो अभी कुछ समय आपको रुकना चाहिए।
हम्म।
जिस समय आपको डेढ़ साल बाद शुक्र की दशा आएगी, राहु में शुक्र, वो आपका बहुत अच्छा पीरियड होगा, उस समय आपके विवाह के योग बनेंगे। अभी आपको शनि से संबंधित उपाय करने चाहिए। शनि की ढैया भी आपके ऊपर चल रही है, इनकी कन्या राशि है और द्वादश भाव में शुक्र बैठे हैं, तो दो उपाय बहुत सुंदर से उपाय आपको बता देते हैं।
जी।
एक तो आपको शनिदेव के मंत्रों का जाप करना चाहिए, ओम शम शनिश्चराय नमः। शनिवार के दिन शाम को पीपल के पेड़ के नीचे आप दिया जलाएं और शनिदेव की प्रतिमा पर पांच बादाम शनिवार की शाम को चढ़ाएं। दूसरा एक आपको उपाय शुक्रवार को करना है, क्योंकि शुक्र भी आपका नीच का द्वादश भाव में बैठा है, स्वास्थ्य संबंधी परेशानी दे देता है ये।
हम्म।
इसके लिए आपको क्या करना है, शुक्रवार के दिन अपने घर सात कन्याओं को बुलाकर उनको भोजन कराएं, उनको कुछ दक्षिणा दें, उनको खीर खिलाएं। तो अगर ऐसा करते हैं आप तो आपके जितने भी कष्ट हैं वो धीरे धीरे ठीक हो जाएंगे, परेशानियां मिट जाएंगी, खुशहाली आपकी ज़िंदगी में आ जाएगी और आपका स्वास्थ्य भी पहले से बेहतर हो जाएगा। एक नीलम नग अगर धारण करें तो, क्योंकि आपकी कुंडली में शनि स्वराशि के बैठे हुए हैं पंचम भाव में, तो नीलम धारण करने से आपको जितने भी सभी तरह के सुख हैं वो आपको मिलेंगे।
जी।
आपका जॉब भी बहुत अच्छी चलेगी, नीलम नग धारण करें आप।
जैसे Mayank जी आपने बताया कि प्रशांत जी अगर नीलम नग धारण करते हैं तो उनकी जितनी भी परेशानियां हैं वो खत्म हो सकती है, उनके जो ग्रह हैं थोड़े शांत हो सकते हैं।
जी, और साथ साथ ये उपाय हमने बताए हैं शुक्र शनि के, वो भी करने बहुत ज़रूरी है इनको।
जी। लेकिन वो नीलम नग अगर आप थोड़ा बता दें कि किस उंगली में धारण करें, किस दिन विशेष तौर पर धारण करें।
देखिए, नीलम रत्न धारण करते समय हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि शनिवार के दिन नीलम शाम के समय धारण किया जाता है, नीलम को ना के दिन में।
हम्म, शाम के वक्त।
तो यानी शाम यानी छः और आठ के बीच में आप नीलम रत्न धारण करें। कम से कम सवा छः रत्ती का होना चाहिए। मध्यमा उंगली में ही आपको पंच धातु या चांदी या कुछ लोग इसको सोने में भी धारण करते हैं जिनका शनि, तो आप इसको पंच धातु में धारण कीजिए।
हम्म। जी।
शनिवार के दिन शाम को सवा छः रत्ती का मंत्रोच्चारण करके अभिमंत्रित करके नख को ओम शम शनिश्चराय नमः, इसका एक सौ आठ बार अगर आप जाप करके धारण करेंगे तो आपको शुभ फलों में वृद्धि मिलती रहेगी और आपके लाइफ में जो परेशानियां आ रही हैं वो भी धीरे धीरे दूर हो जाएंगी।
चलिए अब हम अपना अगला सवाल लेते हैं। हमारे एक और दर्शक हैं जो अपना नाम बताते हैं, आवेद शेख। इन्होंने अपनी डेट ऑफ बर्थ बताई है थर्टी नवंबर एटी नाइन। यहाँ तक इन्होंने अपनी टाइमिंग बताई है, सुबह साढ़े ग्यारह बजे दिल्ली में ही इनमा दिल्ली में ही इनका जन्म हुआ है। और इनकी जो परेशानी है वो शायद हर किसी की रहती कि हाथ में पैसा नहीं टिकता है।
जी।
इनकी ये सबसे बड़ी परेशानी है, जानना चाहते हैं कि क्यों मेरे हाथ में पैसा नहीं टिकता है और इनका जो रिलेशनशिप है वो आगे कैसा रहेगा। और ये भी जानना चाहते हैं कि इनकी कुंडली में शादी के योग कब तक है, यानी कि अगर ये फ़िलहाल अगर किसी रिलेशनशिप में है तो जिनके साथ है उनसे इनकी शादी होगी नहीं होगी, तब शादी से संबंधित भी ये जानना चाहते हैं।
जी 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 बिल्कुल। देखिए आवेद जी, आपकी कुंडली मकर लगन की बन रही है और आपकी राशि वृश्चिक राशि है, तो वृश्चिक राशि का स्वामी मंगल होते हैं और यहाँ पर चंद्रमा नीच के हो जाते हैं।
हम्म।
तो ये संकेत करता है कई बार आप बहुत ज़्यादा विचलित हो जाते होंगे, किसी चीज़ को ज़रूरत से ज़्यादा सोचने लगते होंगे, तो इस चीज़ से आप बचने की कोशिश करें। और अभी आपको केतु की दशा चल रही है, केतु में इस समय अगर हम देखें तो अभी उनका मंगल चल रहा है, तो ये थोड़ा सा आपको अभी सावधानी बरतने की ज़रूरत है, क्योंकि केतु में जब मंगल चलता है और उस समय गोचर में भी मंगल और केतु इकट्ठे बैठे हुए हैं मकर राशि में, यानी आप ही के लगन में बैठे हैं, तो गुस्सा आपको बहुत ज़्यादा आएगा।
हम्म। जी। हम्म।
और वैसे भी आप स्ट्रेट फॉरवर्ड हैं, किसी को कुछ भी बुरा भला कहने से आप हिचकते नहीं हैं, ये आपका नेचुरल स्वभाव है और किसी से आप दबते भी नहीं हैं, गुस्सा भी ज़्यादा आता है। तो इस समय आपको सलाह दी जाती है अभी आपको अपने गुस्से पर कंट्रोल करना चाहिए, अदरवाइज आपको परेशानी आ सकती है। हाई बी पी की दिक्कत इस समय आपको बढ़ सकती है, क्योंकि आप ही की राशि में मंगल केतु का योग चल रहा है।
और इनको इस समय शनि और शुक्र इनके बारहवें भाव में बैठे हुए हैं, तो यानी कि ये संकेत मिल रहा है कि जहाँ इनका वर्क प्लेस, जहाँ इनका जन्म स्थान है, वहाँ से दूर जाकर इनको बहुत बड़ी तरक्की मिलेगी आने वाले समय में।
हम्म। जी।
और एक सवाल कोई आप इनका देखिए, शादी के लिए, हाँ जी, शादी का योग अभी इनका इतना बेहतर नहीं बन रहा है।
शादी से संबंधित उन्होंने पूछा है कि योग।
और मंगल के बाद फिर जब राहु की स्थिति आएगी उस समय इनका विवाह का योग बनेगा और लव मैरिज के चांसेस कुंडली में नजर आ रहे हैं।
हम्म। जी। तो मैं जी इनका जो सबसे पहला प्रश्न ये था ना कि हाथ में पैसा नहीं टिकता, तो ऐसे में अगर ये आप उन्हें कुछ उपाय बता सकें।
जी देखिए, धन अगर इनका अभी टिक नहीं रहा है तो उसके पीछे सबसे बड़ी कुंडली में क्या दिक्कत आ रही है कि इनको अभी केतु की दशा चल रही है, मंगल में अभी केतु चल रहा है, तो ये अभी सितंबर तक इनको थोड़ा सा आर्थिक परेशानी रह सकती है।
हम्म। हम्म। जी।
लेकिन जो गोचर अभी चल रहा है, गोचर से इनको धन आएगा लेकिन खर्च अभी बना रहेगा इनका।
हम्म।
तो स्टेबिलिटी जो आएगी सितंबर के बाद इनको योग बन रहा है कि स्टेबिलिटी आएगी। आपको एक छोटा सा उपाय बता देते हैं। आप जैसे ये पक्षियाँ होते हैं उनको सतनजा सात तरह के अनाज, अगर सात तरह के अनाज नहीं दे सकते तो आटा या चावल को पिसवाकर उनको डेली आप चींटियों को खिलाएं या पक्षियों को अगर खिलाते हैं तो उससे शुभ फलों में वृद्धि होती है, केतु ग्रह से शांत होता है।
हम्म। हम्म।
और कभी अगर आपको काला कुत्ता मिलता है तो उसको रोटी ज़रूर खिलाएं, उससे भी आपको शुभ फलों में वृद्धि होगी।
जी।
ये ऐसा उपाय है कि ये आपको बहुत फ़ायदा देगा। और आपकी कुंडली में धन के कारक शनि है जो बारहवें भाव में है, तो शनि आपको पैसा देते हैं लेकिन साथ साथ खर्च भी बहुत ज़्यादा हो जाता है।
हम्म। खर्च भी करवाते हैं,
हाँ जी, तो खर्च का योग आपकी कुंडली में बना हुआ है। इसको दूर करने के लिए आप शनि से संबंधित अगर कुछ उपाय दान करते हैं तो आपको बहुत लाभ मिलेगा।
लाभ पहुंच। तो ऐसे में अगर कोई नग धारण करना चाहे तो?
जी जी, इनको अगर कोई नग धारण करना है तो इनके लिए सबसे बेस्ट रहता है इनको एक ओपल धारण करना चाहिए या अमेरिकन डायमंड, वो इनके लिए बहुत अच्छा रहेगा।
जी।
इनके लव लाइफ के लिए भी, इनकी वर्क प्रोफेशन में भी इनको बड़ी सक्सेस दिलाएगा।
हम्म।
और वैसे भी एक टैलेंटेड पर्सन है, कुंडली दिखा रही है कि बहुत मल्टी टैलेंटेड है ये, इनकी कुंडली ये चीज़ बयां कर रही है।
जी।
तो अगर आप इसको फायर ओपल को पहनते हैं तो क्रिएटिविटी को और आपकी स्ट्रांग हो जाएगी, आपका हैप्पीनेस आपकी लाइफ में आ जाएगी और आपको टेंशन भी कम रहेगी।
चलिए, अगर आपके भी इसी तरह ज्योतिष से संबंधित कोई सवाल है, कोई विषय है जिसके ऊपर आप जानना चाहते हैं तो प्लीज़ प्लीज़ हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें, ताकि हम आपके सवालों को अपने आने वाले कार्यक्रम में शामिल कर सकें और उनके जवाब मयंक जी से ले सकें। तब तक के लिए मुझे यानी कि Kavita को और मयंक जी को दीजिए इजाज़त और देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए N M F news के साथ।